नमस्ते अनी स्वागाचा सबेलाई एवियाटिक चैनल मा जेट पंद्रगती बहेको ताराईयरको दुर्गट नाले सबेलाई दुखी बनाएगाश रो नेपाली एवियेशन इंडरस्ट्री लाई फेरी औरको यवडा छेती पुरे आएगाश 19 जना पासेंजर्स रो तिन जना क्रीव मेंबर्स चहित 22 जना बोके रो ताराईयरको टुनियोटर डीएससे 6300 सेरीज को 9 और नोवेंबर अल्फा एको टैंगो रेजिस्ट्रेशन रहेको जहाज पोखरा बाट जोम्सम जानेकरम मा सान स्वारे थसांग बनने योटा डाणा मा चाई क्रैस बहायो रो प्रारंबिक अनुसंदान अनुसार मौसम को कारणले दरुगटना बहायो को देखीन जहाज 43 बर्स पुरानो बहायो को ले देरे जनाले धोत्रो अथबा पुरानो जहाज उडायर पैसेंजर्स लाइ रि यदि एयरलाइंच ले आपनो जहाज राम्रसंग मेंटेनेंस गरे रहा रेगुलर कम्प्लाइंस चेक गरी उडायमा तीस बर्स बड़ी सम्मा पनी चलाउना सकीन जह एयरक्राफ्टको एज तीन ओटा कुराले हेरी जह पहिलो क्रोनोलोजिकल एज दोसरो नंबर अफ फ्ल को ट्योंटर द्ह 6300 ना नॉबेंबर अल्फा एको टैंगो शन उनने से उनन असी मा निर्मान भाय को थियो राइले एज को एज तिर्चालेश बर्स हो तैसाई गरी नॉम्मर अफ फ्लाइट साइकल्स बनाले नॉमर अफ टेक ओफ अन लैंडिंग बनने बुजिंच रा अ अफ और आवियशन टम मा एसलाई प्रेसराइजेशन साइकल बने रुजिंच रो एऊटा प्रेसराइजेशन साइकल बने को वां टैक-फ अन Hindus बने रुजिंचaus बोईंग 747-400 जस्तो जम्बो जेट को प्रेसराजेशन साइकल 35,000 डिक्लियर गरियेकुछ जुन बनेको यूप एरक्राफ्ट ले 35,000 लानिंग अन्टेकफ एंडल गर्ना सक्षा तेजेगेरी यूज आहाज ले 1,65,000 फ्लाइट आवर सम्मा अपरेट गर्ना सक्षा सेफली अपरेट गर्ना सक्षा भनेर बुजनुबश रो ट्विनटर को कुराया गर्दा मैनुफाक्टरर कम्पनी ले क्लेम गर्या अनुशार इसको फ्यूजलाज मनेको इसको जुन बड़ी पार्ट्स तेशले 1,22,000 साइकल हैंडल सक्षा भने रो यो जहास को विंग ले 66,000 साइकल सम्मा धान सक्षा यो प्रेसराजेशन साइकल ले एरक्राफ्ट को स्ट्रोक्चर कती सम्म सेफली फ्लाई गरना सक्षा बने रद देखाऊँचा तो रह एरक्राफ्ट को अरु पार्ट्स जस्ते इंजिन, प्रोपेलर, वायरिंग, केबल्स, फ्लाईट इंस्ट्रुमेंट्स, हाइड्रलिक सिस्टम, सेंसर्स लगायत अन्य थुप्रे पार्ट्स अरुको आफने वैलिडिटी अमबर ओफ फ्लाईट आवर्स बाहेक एयरक्राफ्ट को एज, इंबारोमेंटल कारणले पनी एफेक्ट गरश, जस्ते को रोजन, मेतल फटीग रो वाय्डि स्परेड फटीग दामेज, आमफुल केमिकल्स, रेणफॉल, एसे ड्रेन, दुआँ दुलो र अन्योअ मा अथवा एरक्राफ्ट को बड़ी मा कोरोजन निकालना सक्ष। तेसे गरी यवटे चीज बारम बार प्रयक्ग गरधा मेटल फाटिग होना सक्ष। जस्ते एरक्राफ्ट को रडर पिडल देरे समय समय एक्सेसिव यूज गरधा भाचे न सक्ष। यदि रेगुलर मेंटेनेंस वा रिप्लेस्मेंट गरियेको चाहिना भने। तेसे ले कुनेपनी एरलाइन्स अथवा रेगुलरिटरी बड़ी ज स्ट्रिक मेंटेनेंस रा पार्स रिप्लेस्मेंट गरेको चाहिना मनर स्ट्रिकली चेक गरनू पने हुन्ज। अईले समय को एवियेशन हिस्ट्री हेरदा एरक्राफ्ट को एजिंग ले गरदा केक्रासे सरू बायका शन। र सबदी भंदा चर्चित गटना अलोहा को फ्लाइट 243 हो सन उन्नैस से अठासी मा अलोहा को बोईंग 737-200 जहाज कोरोजन रफटिक को कारण ले स्ट्रोक्चर कमजोर भई उडी रहे को बिला में 5.5 मीटर जाती कैविन स्पेस जहाज को बड़ी बाड़ा चोटियो कोरोजन रफटिक को कारण ले एरक्राफ्ट क को स्ट्रोक्चर मां एक्स्प्लोसिब दीकोंप्रेशन क्रेट भई उडी और एसा हो उडा हो दे पनी जहाज ले सेफ लैंडिंग गोर्यों तेसे गरीशन उन्नैस से चायनब्य मां ट्रांस वोल्ड एयर्लाइन्स को बोईंग 747-100 आकास में पड़ कियेर एट्लांटिक ओ अरुछन जसले एरक्राफ्ट पुराना हो दे गवाय पसी रिक्स निम्द्याउंद शु एयरक्राफ्ट को एज युटा सेफ्टी इस्यू उना सक्ष तरह प्रपर मेंटेनेंस रर्रेप्लेस्मेंट गरेमा एयरक्राफ्ट छिट्टे एजिंग उना बार्ट वाने बचाव अरुछ अहले पने सेफली उडान भरी रहे काशन। मेंट कुरा के बुजन पर्शा बंधा केरी यदि कुने पने जहाज ले आफनो प्रेसराइजेशन साइकल लिमिट वा फ्लाइट आवर्स लिमिट छिट्टाई क्रोस गर्चा बने त्यो जहाज अब सेफ ना होना सक्ष जस्ते ट्वीन अठले 20 बर्शा बित्र एक लाग बतिस हजार साइकल रर रिलेटेड फ्लाइट आवर्स क्रोस गर्यों भने अब त्यो जहाज को स्ट्रोक्चर कमजरून सक्ष तर त्ये एक लाग बतिस हजार साइकल पुग्ण 40 बर्शा बड़ी लागे भने रर रेगुल 20 बर्शा को मात्र थियो तरह त्येसले त्यो क्रेस्ट लेंडिंग मुदा खेरी 90,000 फ्लाइट साइकल्स 35,000 फ्लाइट आवर्स बंदा बड़ी क्रोस गरी सगेगो थियो जोन मैनेफ्टरर ले तोकेको बंदा डबल हो त्येसले यो जहाज को एरफ्रेम कमजर भायो र उड रहेको बेला माने काविन स्पेस छोटी एर क्रेस लेंडिंग गरने अवस्ता आएको थियो तारा येरको ट्विनोटर डी एची 6300 नाइन नोबेंबर अल्फा एको टैंगो शन उन्नैस से उनननसी मा निर्मान भायेको थियो र यो जहाजले पोईड फ्लाइट 21 अप्रिव उन्नैस से उनननसी मा गरेको थियो तेस वची एर बोट्षवान आले तेही साल मा यो जहाज खरीद गरेर उडान शुरू गरेओ र त्यो जहाज को तेदि हेरा रेजिस्ट्रेशन अल्फा टू अल्फा ब्राबो लीमा थियो तेसे गरी उनननसी त्रियासी मा उक्ता अल्फा गरेओ तेदि हेरा यो जहाज को रेजिस्ट्रेशन सेबन पापा लीमा अल्फा गॉल्फ तेयो तेस वची उनननसी पचासी देखी उनननसी संतानप्वे सम्म आर आर वी यो सर्विस कमपनी ले यो जहाज लाए इको टैंगो अल्फा इंडिया विस्की लिए रो यो एर्रक्राफ्ट अपरेट गर्यो रो सन उनननसी अंठानप्वे मा मात्र यो जहाज नेपाल वित्रियेको थियो जुन गरूड एर को नाम मा थियो रो रो रेजिस्ट्रेशन चाई नाइनर नोवेंबर अल्फा इको माइक थियो गरूड एर अपरेशनल न न कारण ले तेई बर्ष लुम्मिनी येर्वेज ले यो जहाज लाइक किने रो रजिस्ट्रेशन नाइनर नोवेंबर अल्फा इको टैंग मा चेंज गरेको थियो रूम्मिनी येर्वेज पनी अपरेशन न भायर डिफंट बाय पची त्यो जहाज येती येर्वेज जुन किनेर दुरुडम्य चेत्रमा उड़ान शुरु गरियो। सनथी हजार द़स्ट्स एप्रिल मान नोवेंबर अल्फा इको टैंगो तार इको ना मा रिजिस्ट्र भायो। यो टाइम लाइन हेर्दा खेरी 9 नोबेंबर अलफा एको टाइंगो को उमेर तिरचारिस बर्शाद देखीन जो सन उनेसे चोर आची मा लिसोतो एर्वेस ले अपरेट गरनी क्रम मा एकचोटी योजहाज दुरगटना मा अपनी परेगोशो जसले करता राइट विंग डेमेज बहाएको थियो पचे रिपेर रिया मिन्टेनेंस गरी सेके पचे योजहाज सर्विस मा बैक आयाको थियो राइले नेपाल मा क्राश हुदा केरी चाई पुरे डिस्ट्रे बहाएको थियो इन्बेस्टिगेशन रिपोर्ट ना आउंधा सम्म के बहाएको बन्ना सकिन्ना के अनुमान लगाऊंधा मोसम को कारण ले क्राश बहाएको देखिन्च राब आयो एसको कुरा तारा एरको चुन्योटर तिरचालेस बर्स पुरान थियो तरा एदी यसले आफनो फ्लाइट साइकल रा फ्लाइट आवर्स लिमिट क्रोस न गरेको रा एर्लाइन ले प्रपर मेंटेनेंस रा पार्ट्स रिप्लेश्मेंट प्रूब देखायेको कंडिशन मा तेस जहाज पुरानो र थोत्र बयर पैसेंजर्स लाइए रिक्स मा राखेको बनना सकी देना तेसले फ्लाइट साइकल लिमिट क्रोस न गरेको जहाज रा सेडियूल स्ट्रिक्ट मेंटेनेंस गरेको जहाज पचास परस बंदा माथी पनी सर्विस देना सक्षो तारा योर को दुरगट नाले सबे लाई स्टब्ध बनाएगो शो पीडा मा रहेको परिवार र आफंत जन लाई तईर दारान गर्ण सकने सब्ति मिलोश यहने हमरो कामना शो इन्वेस्टिगेशन को फाइनल रिपोर्ट आया पसी डिटेल्ड वीडियो ल्यामने सब्सक्राइब आजाल आयतीने एवीशन रिलेटेट का लागी हैमिसंगों कनेक्टेट रहन होला